भूर्जर करेंगे दिए दने पता ही नहीं हो क्य वरी स्टूडेंट नो अक्सर घंसल्टेंट्स नो ब्लेम कर देने सो आज आपा इंटेक दी भी गल करांगे जड़ा कमिंग इंटेक है फब इंटेक उसनों लहके स्टुडेंट की में त्यारी दिना लगे वदन किनना कू चंगे आपा वीजा दी उमीद कर साथ देयां कमिंग इंटेक जेविच और किस तरह दी प्रोफाइल वाले नो खास त् दी वी ज़रूरत है और इक इक पॉइंट तो अडेनाल क्लियर करनगे आज साडेनाल असी वीडियो विच पूरी जानकारी तो औरना सांजी करन ली इन्वाइट किता है जी नेविगेटर ओवरसीज तो वीजा एक्सपर्ट मिसिस वीना गुल मैम नो बहुत बहुत पासे जो है वीजा चांसेज वधिया ने केड़ी ऑप्शन दनाल स्टूडेंट होगे वधना चाहिए तांके फर्स्ट टाइम अप्लाई करेते ही तो अनू तो अड़ा वीजा मिल जाए सो ऑस्ट्रेलिया नो लेके खास गलना सांजी करनी है कि आखिर किते स्टूडेंट् और पर ब्लेम कर देने सो एक गलना नो लेके अवेर होना स्टूडेंट्स आट उन्हादे पेरेंट्स आवी अवेर होना बहुत ही जादा जरूरी है बहुत-बहुत स्वागत है मैं और ज़रूर मैं शुरूआत वीजिशी आज गल करना चाहूंगी किते आके यह कोई भी कंट्री दी जदगाल करते हैं तो जेडी कंट्री देविचे तड़ा प्रोफाइल बनदा उसे कंट्री बिच अप्लाई करो जबर्दस्ती ना करो क्योंकि जया तुसे ट्राइ कर दे रहो होगे तो देविचे तड़ा पैसे दा बहुत नुकसान हो जनदा है क्योंकि टाइम जड़ा तड़ा तड़ा निकल गया ओ नहीं वापस आ सकता तुसे देखो कि आर्ट्स दे बच्चे अनों जेड़े अस्ट्रेलिया दी उनिवर्स्टिया बहुत मुश्कल ना लें दिया ओदे विचवी चार्ट सब्जेक्ट जमेन बहुत अच्छे है फिर कं तो वीजा चांसे बहुत काटूं दिया 22 पास आउट हो ना उपरों सब्जेक्ट अच्छा तुसी एक चीजा त्यान रखना मनलोग प्लास टूचे तो आड़े 65 परसेंट आ गया है बट टैंथ विच कली में एक काउंसलिंग करे से हो दे विच देख्या टैंथ विच क्योंकि कोटे देविचे कई वारी तक्केनाल चीजा निकल जांदी है पर जद कोटा खतम होन वाला हुंद है वो दे बाद जड़ी है वो बहुत मुश्कल हुंद हो जे प्रोफाइल बिल्कुल ओड जांदे कई वरी बच्चे कंदे मेरा फ्रेंड ते निकल गया और जद अस्ट्रेलिया दे विच इस टाइम तर देखो मला बच्चे आंदे एही कोश्चन आ रहे है कि मेरी फाइल लगे बड़ा टाइम हो गया डेड मिनने हो गया दो मिनने होगे रिजल्ट नहीं आ रहे है ते हून जड़े है जिनने भी बच्चे मेरी हुना नो एही रिक्वेस लेटर मिल सकते है असी उना नो नेक्स्ट इंटेक दे विचे ही लावांगे यह देखो कि फीस भी जानी है तो अटी मनलो सपोज अपां कट तो कट भी दास है या डॉलर देने या हूं ठीडा है जिस दिन डॉलर गया मतलब फीस जमा कराई है डॉलर दा की रेट है वो दे हर बैंक दे अलग रेट हूं दे है और बाइचंस वीजा रफ्यूज हो गया तो अधी अमबैसी फीस जेड़ी रफली चाली गयार चली अंदी है और ओधे बार जेड़ा तो दादा फीस आनी छे तो अठ हफते अंदा टाइम हों देड़ तो दो मिन ने ओ खराब हो गया त प्लस डॉलर दा की रेट है प्लस बैंक ने किन्ना कटके अपनू दितता है तो बच्चे दा लग सवा लग दा नुकसान हो जंदा है तो यह चीजां दा तुसी बहुत त्यान रखना है कि जर तो अटा प्रुफाइल बंदा फेरी लाओ नहीं ते जरी कंट्री च बंदा उ इसे कंट्री देविचे तुसी लगाओ फिर तो अटे वीजा चांसेज जागा हूं जी बिलकुल सो ए सारी गलंदा सुड़न नू त्या अन्सुरूर रखना चीज़ए तो मैं आपा फैबिन टेक दी वी जेकर गाल कार दिया कोदो तक स्टुड़न नों फटा-फटा- इसकी लग दिया ओधेली तुसी कीक होगे देखो मैं यह तह पहली कह चुके हैं जड़ी डाइसी लग दिया प्रोफाइल और ना अप्लाई करो ठीक है लेकिन जड़े फैबिन टेक वस्ते जड़े अच्छे प्रोफाइल है और जरूल है और हजे ही अप्लाई करन दा करने हैं इंकम टेक्स रिटर्न ना होने चाहिए फिनेंशल होना चाहिए फिर जाके तो अड़ा जड़ा वीजा चांसे सुन दिया जी विल्कुल सो नादी नाल मैं जरूर करना चाहूंगी स्टूडेंट्स नों तो अड़ापना कोई सवाल है नेविगेटर्स ओवर सीज नंबर जो है लगाता डिस्प्ले है इस ओपर तुसी कॉल करके भी पूरी जानकारी जरूर ले सकते हो मैं नों मिलना चाहूं दे हो अपने बारे कुछ चंगियां ऑप्शन जानना चाहूं दे ता जरूर अपने डॉकुमेंट्स लेके नेविगेटर्स ओवर सीज ओवर सी कितिया ने अगो विए से स्टूरेंट्स ली होर इंफरमेटी वीडियो जाके आंदेर हमांगे आजली सानुद्यों जी इजासत थैंक यू सो मज थैंक यू